तो bitcoin के प्राइस में अभी जो अचानक से काफी बड़ा एक फॉल आया, करीब अगर हम यहाँ पर कैलकुलेट करें तो bitcoin में अचानक से 12% की गिरावट आ गई है। और अगर हम लिक्विडेशंस की बात करें तो यहाँ पर जिनके भी लॉन्ग ओपन थे यहाँ पर जो सभी के लिक्विडेट होते जा रहे हैं, काफी भारी मात्रा में यहाँ पर जो लिक्विडेशन हुई है। अपने ट्विटर हैंडल पर मैंने जो इसकी इंफॉर्मेशन शेयर की है तो उसके बारे में आज की वीडियो में हम बात करेंगे। अर्जेंट वीडियो है ये। नमस्कार दोस्तों, मैं साहिल दुबे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस चैनल पर। फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो मैट्रिक्स पोर्ट के लेटेस्ट रिपोर्ट में इन्होंने ये कहा है bitcoin का जो ETF है वो सेक जो है डिसअप्रूव कर देगा, रिजेक्ट कर देगा। ये जो भी बात चल रही कि टेंथ ऑफ जनवरी तक जो है यहां पर अप्रूवल मिल जाएगा, तो वो चीज इनकी ये प्रिडिक्शन है कि सेक जो है उसे डिसअप्रूव कर देगा। और इनका ये भी कहना है कि यहां पर bitcoin का जो प्राइस है वो छत्तीस हजार से लेके अड़तीस हजार डॉलर तक चला जाएगा। ये जो इनकी रिपोर्ट है आप मेरे ट्विटर हैंडल पर जाकर के पढ़ सकते हैं, ट्विटर की लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इनका सिंपल सा देखिए ये कहना है कि ऐसा नहीं है कि सेक जो इसे अप्रूव ही नहीं करेगा, अप्रूव करेगा लेकिन क्वार्टर टू में कर सकता है। साथ ही साथ इसके पहले की जो इनकी प्रिडिक्शंस थी कि क्रिसमस तक जो bitcoin का प्राइस पैंतालीस हजार डॉलर तक जाएगा, वो भी सही हुई थी। तो कहने का मतलब है कि इनकी प्रिडिक्शन जो है बार बार सही होते, इस वजह से यहां पर मार्केट में एक पैनिक का माहौल आ गया। लोगों को ये लगा कि नहीं सेक जो है वो bitcoin के ETF को यहां पर अप्रूव नहीं करेगा, रिजेक्ट कर देगा। इसी वजह से एक पैनिक की सिचुएशन क्रिएट हुई और इस तरीके जो सेलिंग प्रेशर बढ़ा कि bitcoin का प्राइस जो लगातार नीचे आता गया। तो अब बात आती है कि नहीं इस सिचुएशन में जो आपको क्या करना है। आपको देखिए बहुत सारे न्यूज ऐसे मिल रहे होंगे कि नहीं bitcoin का जो अप्रूवल वो होने वाला है। तो मैं आपको थोड़ा जो यहाँ पर पैटर्न बताता हूं। पहले देखिए ये सारी जो पॉजिटिव न्यूज़ आई जिसमें कि आपको ये बताया गया कि नहीं bitcoin का ETF आने वाला है, हाल्विंग होने वाली है, तो bitcoin का प्राइस जो है एक लाख डॉलर तक चला जाएगा। अब ये सारी ETF की न्यूज क्यों आ रही थी, क्योंकि जो रिटेल इन्वेस्टर है उनके मन में यह है कि हम जो है लगातार इन्वेस्टमेंट करते रहें, क्योंकि bitcoin तो जो अब ऊपर ही जाने वाला, नीचे नहीं आने वाला। लेकिन हमने जो अपने चैनल पर आपको पहले ही एक चीज बताई थी कि इस तरीके से प्राइस जो लगातार ऊपर की डायरेक्शन में नहीं जाता है, एक बार जो है प्राइस को रीटेस्ट करना होता है। देखिए वही चीज मुझे लगता है हो रही है और इसके पीछे जो यहां पर जो है सहारा लिया गया है मैट्रिक्स पोर्ट के इस रिपोर्ट का। ये रिपोर्ट आने के बाद bitcoin की डंपिंग जो यहां पर देखिए स्टार्ट हो चुकी है। अगर हम यहां पर जो एक दिन का चार्ट देखते हैं तो हमें ये पता चलता है कि bitcoin का जो प्राइस है तो चालीस हजार छह सौ पर इसका एक सपोर्ट लेवल है, वहां पर आकर के ऊपर के डायरेक्शन में चला गया है। ये जो सपोर्ट है ये अच्छा खासा काम कर रहा है, लेकिन आप ऐसा बिल्कुल मत समझिए कि ये वाला सपोर्ट अगर काम कर गया तो यहां से हम अपनी जो एंट्री बना सकते हैं। अभी आपको कोई भी ट्रेड या फिर कोई भी एंट्री अपनी नहीं बनानी है। हो सकता है कि bitcoin के प्राइस में आने वाले तीन चार दिनों में भी और ज्यादा ब्लीडिंग हो सकती है, क्योंकि अभी ये जो प्रिडिक्शन हुई है कि जनवरी टेंथ को जो यहाँ पर जो है bitcoin के ETF के ऊपर जो बातें चलने वाली हैं और bitcoin का जो ETF वो रिजेक्ट हो जाएगा, इतना सिर्फ प्रिडिक्शन हुआ तो इतना बड़ा डंप आया। अगर जो है एसईसी ने सच में यहाँ पर जो bitcoin के ETF को अप्रूव नहीं किया तब जो हमें डंप और बड़ा देखने को मिल सकता है। लिक्विडेशन जो है दबा करके हुई है, Bitcoin के साथ साथ जितने भी ऑल्ट कॉइन्स हैं उनमें भी हमें जो यहाँ पर ब्लीडिंग देखने को मिली है। तो जितने भी लोग यहाँ पर देखिए फ्यूचर ट्रेड कर रहे थे उन्हें जो काफी बड़ा यहाँ पर लॉस हुआ है, क्योंकि मार्केट में जो इस तरीके की जब यहाँ पर वॉलेटिलिटी आती है तो उस टाइम पर जो लोग स्टॉप लॉस लगा करके रखते हैं वो तो बच जाते हैं, लेकिन जो लोग यहाँ पर जो नेकेड ट्रेड लेते हैं या फिर हेज करके नहीं चलते हैं उन्हें काफी जो प्रॉब्लम होती है। इस वजह से मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि नहीं, स्टॉप लॉस आपको जो है लगा करके रखना है। अब बात आती है क्या आपको यहाँ पर डीसीए करना है। अगर आपकी होल्डिंग जो एक दो साल की है तो यहाँ पर आप जो डीसीए अपना कर सकते हैं, जैसे कि मैं भी अभी जो करने वाला हूं डीसीए स्पॉट की मैं बात कर रहा हूं, लेकिन बहुत ज्यादा अभी जो हमने एंट्री नहीं लेंगे, अभी हम जो थोड़ा और वेट करेंगे। Bitcoin का जो प्राइस है वो करीब जो अड़तीस हजार के लेवल पर आए तो एक बार थोड़े इसके जो टेक्निकल्स को देख लेते हैं। ये देखिए एक दिन का चार्ट है, देखिए जो रेड लाइन है इसके बारे में मैंने आपको बहुत पहले बताया कि यहाँ पर ये जो है वीकली टाइम फ्रेम पर bitcoin को जो काफी अच्छा जो इस तरीके से सपोर्ट कर रही है। Bitcoin का प्राइस देखिए यहाँ पर नीचे आया, उसके बाद इस लेवल को जैसे ब्रेक किया उसके बाद ऊपर की तरफ चल रहा है। यहाँ पर इसके पहले देखिए यहाँ पर चार बार bitcoin के प्राइस को जो सपोर्ट मिल चुका है इस ट्रेंड लाइन में। तो वीकली से हम यहाँ पर फिर से जो डेली पर आते हैं तो अगर मान लीजिए कि bitcoin का प्राइस जो है चालीस हजार के सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है तो नीचे आकर के फिर से इसे जो अड़तीस हजार पर काफी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलेगा। अगर ये वाला भी लेवल यहाँ पर ब्रेक हो जाता है तो bitcoin का प्राइस हमें जो फिर से यहाँ पर जो तैंतीस हजार के आसपास देखने को मिल जाता है, जहां पर कि इसका काफी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। तो हमें देखिए यहाँ पर कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ जो यहाँ पर डीसीए करते हुए चलना है। बिल्कुल भी आपको जो पैनिक नहीं करना है। अगर आप यहाँ पर स्पॉट वॉलेट के होल्डर हैं तब जो आपको बिल्कुल भी पैनिक में नहीं आना है। पूरे पूरे 460 मिलियन डॉलर्स के जो यहाँ पर फंड है वो लिक्विडेट हो चुके हैं, वो भी सिर्फ जो एक घंटे के अंदर अंदर में। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पर जो चार घंटे के चार्ट को देखें तो पहले यहाँ पर जो है ये वाली जो ट्रेंड लाइन हमारी जा रही थी ये भी जो काफी अच्छा वर्क कर रही है। तो आपको देखिए सिंपल कुछ नहीं करना है, bitcoin के चार्ट पर जाना है, आपको सिर्फ जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस साथ ही साथ ट्रेंड लाइंस को जो है इस तरीके से ड्रॉ कर देनी है। अगर आपको जो है ये लेवल्स एक बार नोट करने हैं, वीडियो को पॉज करके इन लेवल्स को आप जो नोट करके रख सकते हैं। साथ ही साथ कोई अगर ऐसा देखिए ट्रेड अगर आता है तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको जो है आज रात में या फिर कल सुबह तक जो है शेयर करके बताता रहूंगा, लेकिन अभी के डेट में कोई आपको मैं ट्रेड नहीं दूंगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। टेलीग्राम के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग मुझे नहीं जानते मैं आपको बता दूं, मैं रन करता था क्रिप्टो क्राउन चैनल, जहां पर कि एक लाख अट्ठावन हजार से ज्यादा सब्सक्राइबर्स थे। वो चैनल यूट्यूब ने किसी वजह से डिलीट कर दिया है, तो मैंने अपना जो एक नया चैनल स्टार्ट किया Crypto Sahhil के नाम से। इस चैनल पर अगर आप नए आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर देंगे तो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ये वीडियो दोस्तों आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करेगा। मुझे ये चीज लगी कि आपके मन में ये क्वेश्चन होगा तो मैंने फटाफट से ये वीडियो जो बना दी। आज मैंने करीब पांच घंटे पहले ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखी है जिसमें मैंने आपको बताया कि आरएसआई इंडिकेटर का यूज करके किस तरीके से आपने खुद की ट्रेडिंग कर सकते हैं। educational कंटेंट है ये, तो educational वीडियो इसे आप जो मिस मत करिएगा। वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के देख सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन मैंने अपने ट्विटर हैंडल पर करीब जो एक घंटे पहले ही डाल दिया है। ट्विटर की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं। तो डरने की बात बिल्कुल भी नहीं है। इसकी प्रिडिक्शन जो हमने पहले ही कर दी थी कि bitcoin में एक और डंप आने वाला है, और ये जो मैट्रिक्स पोर्ट की रिपोर्ट आई इसका यूज करके वेल्स ने यहाँ पर जो अच्छा खासा डंप किया।
आगे भी और डंप आ सकता है। तो अभी के लिए बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना है, डीसीए करना है तो कर सकते हैं। आपका कोई भी सवाल रहता है मुझे कमेंट करके आप जरूर बताइएगा। अपना ख्याल है कि अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। मिलता हूं नए वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।